शेयर मार्केट में हर कोई आता है रिच होने के लिए, अनफॉर्चुनेटली बहुत कम लोग होते हैं जो अपने पूरी लाइफ टाइम में यहाँ से बहुत बड़ा वेल्थ बना सकते हैं। ऐसे में मैं मिला एक ऐसे व्यक्ति से जिनको 26 इयर्स का एक्सपीरियंस रहा है शेयर बाजार में, शेयर मार्केट में। उन्होंने हाइज देखे अपने लाइफ में, लोज देखे हैं, अप्स देखे हैं, डाउन्स देखे हैं, मार्केट के क्रैशेस देखे हैं। एनोनिमस रहना चाहते हैं, लेकिन मैंने सोचा क्यों ना उनसे डिराइव किए गए लेसन्स आप लोगों के साथ शेयर किया जाए। जैसे कि आप लोग जो मुझे रेगुलरली फॉलो करते हैं उनको पता है कि मैं काफ़ी ज़्यादा ट्रैवल करता रहता हूँ, कभी मुंबई, कभी दिल्ली, कभी बैंगलोर, इस तरह से काफ़ी ज़्यादा ट्रैवल करता हूँ। तो कहीं ना कहीं because of the nature of my work मेरा इंट्रोडक्शन हो जाता है कुछ ऐसे फिनोमिनल लोगों से जो बहुत तगड़ा पैसा बना चुके हैं बाजार से। और आज ऐसे ही एक शख्स के कुछ लेसन्स मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाहूँगा। पहले ही बता दूं कि ये जो शख्स है इन्होंने ट्रेडिंग से नहीं, investing से अपना मेजर चंक ऑफ वेल्थ बनाया। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि ट्रेडिंग से पैसा नहीं बन सकता है, काफ़ी सारे लोग हैं जो बना रहे हैं, लेकिन मैं ये ज़रूर कहना चाहूँगा कि जिस व्यक्ति का आज मैं रेफरेंस देना चाहता हूँ उन्होंने investing से बनाया। सबसे पहली चीज़ जो वो क्लियर करते हैं वो ये कहते हैं कि यार आज के समय में वेल्थ का डेफिनेशन ही पूरी तरीके से गलत हो चुका है। हर कोई वेल्थ मतलब पैसे से रिलेट करता है। सबको ये लगता है वेल्दी इंसान वो है जिसके पास ढेर सारा पैसा है, लैम्बोर्गिनी है, जिसके पास ढेर सारी गाड़ियां हैं, एक बड़ा सा बंगला है। पर इनका ये कहना है कि इतने सालों से जो इन्होंने एक्सपीरियंस किया है मार्केट और मार्केट के बाहर भी, ट्रू वेल्थ वही होता है जो आपको हैप्पीनेस दे सके। इसको उन्होंने डिकोड करने की इस तरह से कोशिश करी है। बहुत कम लोग ऐसे होते हैं जो मटेरियलिस्टिक पोजीशन के साथ सही में ट्रू हैप्पीनेस पा सकते हैं। अक्सर काफी सारे लोग एस्पायर करते हैं मटेरियलिस्टिक गोल्स बिकॉज उनको लगता है कि जिस दिन उनके पास उनकी फेवरेट गाड़ी आ जाएगी, उनको लगता है जिस दिन उनके पास उनका फेवरेट बंगला आ जाएगा, जिस दिन उनके पास उनकी क्रश जो है उनके पास आ जाएगी, उस दिन वो हैप्पी रहेंगे। पर इनका मानना है कि ऐसा नहीं होता है, वो ट्रू वेल्थ नहीं होता है। ट्रू वेल्थ वो होता है जिसमें आप खुद हेल्दी रहें, जिसमें आपका एक सोशल लाइफ हो, वो एक हेल्दी सोशल लाइफ हो, आप आराम से अपने लव्ड वंस के साथ रह सकें, अपने सारे रिस्पॉन्सिबिलिटीज को ईज के साथ फुलफिल कर सकें। रिस्पॉन्सिबिलिटीज कैसी होती हैं? फॉर एग्जाम्पल आपकी फैमिली की तरफ कुछ कर्तव्य हैं, आपके किड्स की तरफ कुछ कर्तव्य हैं, स्पाउस की तरफ कुछ कर्तव्य है, सोसाइटी की तरफ कुछ कर्तव्य हैं। आप अगर कोई काम कर रहे हैं तो वर्कफोर्स के तरफ आपकी कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं। जब आप ये सारी चीजों को प्रॉपर तरीके से फुलफिल करते हो तभी वो आप लोगों के लिए मैटर करता है। उन्होंने कहा है कि एट द एंड हम अपना किस्मत अपने एक्शन से लिखते हैं। तो ये काफी सारे लोगों को लगता है ना कि काफी सारे लोग लकी होते हैं, लकी होते हैं। वो कहते हैं कि लक को पाने के लिए आपको एक्शंस हमेशा करने रहना पड़ेगा। और इसका एक सिंपल सा एग्जांपल वो देते हैं कि investing के दौरान पे, investing की जर्नी की अगर बात करें जाए तो उनका ये कहना है कि investing का सबसे बड़ा वेल्थ किसी लकी ब्रेक से बनता है। और उनको उन्होंने बखूबी इस चीज को समझाने की कोशिश करी है। उन्होंने बताया कि किस प्रकार से 2007-8 में उनका नुकसान हुआ, और हम सब जानते हैं कि क्यों हुआ होगा, लेमन ब्रदर क्राइसिस के कारण हुआ होगा, और इन्वेस्टर्स का portfolio 50-60% नीचे आ चुका था रातों रात कुछ ही दिनों में।
लेकिन उन लेसन्स ने उनको हेल्प किया during the Covid era to hold with patience और वहां पर और इन्वेस्ट करने के बाद मेजर पैसा बनाने के लिए। इसी के साथ साथ वो कहते हैं कि लकी ब्रेक्स कुछ इस प्रकार से होते हैं, जैसे कि वो अपनी लाइफ में लकी ब्रेक मानते हैं जब इंटरनेट उनकी जिंदगी में आया। देखिए 26 साल से हैं तो स्वाभाविक सी बात है कि वो उस एरा से आ रहे हैं जब इंटरनेट इतना प्रीडोमिनेंट नहीं था। और वो कहते हैं काफी सारे Investor जिनको आज आप बहुत बड़ा बनते हुए देखते हैं, वो early stage of internet adoption के गेम में आ गए थे, वो गेम चेंजर हो गया था। किस प्रकार से? इसके पहले लोग मैनुअली काफी सारे बुक्स पढ़ने की कोशिश करते थे, मैनुअली वो देखते थे फाइनेंशियल्स में क्या चल रहा है, मैनुअली काफी सारी चीजें करने की कोशिश करते थे, लेकिन जैसे ही इंटरनेट आया उसने पूरे तरीके से गेम बदल दिया और लोग बियॉन्ड investing देखने लग गए कि किस तरह से वैल्यूएशंस को क्विकली कैलकुलेट किया जा सकता है, रेशियोज के लिए स्प्रेडशीट्स बनाया जा सकता है, काफी सारी चीजें वो लोग देखने लग गए। उनका ये कहना है कि सबसे बड़ी गलती जो भी बंदा शेयर बाजार में आता है वो होता है जल्दी पैसा कमाने का। उनका ये कहना है कि कंपाउंडिंग कभी भी जल्दी आपको रिजल्ट्स नहीं देगा और यहीं पर बहुत सारे लोग मिस्टेक कर देते हैं। मिस्टेक ये करते हैं कि वो इन्वेस्ट तो करना चाहते हैं लेकिन कॉशन के साथ नहीं इन्वेस्ट करना चाहते। वो इन्वेस्ट इसलिए करना चाहते हैं because वो अपने जॉब से परेशान है, बिजनेस से परेशान है, वो परेशान है अपनी लाइफ से और उनको जल्दी पैसा बनाना है क्योंकि उनको लगता है कि जितने जल्दी वो पैसा बना लेंगे उतने जल्दी उनके जीवन के सारे प्रॉब्लम्स का हल मिल जाएगा, सोल्यूशन मिल जाएगा। And my dear friend, as per him this is one of the biggest mistakes जो बहुत लोग करते हैं और इसी के चक्कर में काफी सारे, सारे लोग रिस्की इन्वेस्टमेंट्स कर देते हैं। उनका ये मानना है कि आपको जितने जल्दी हो सके लाइफ में अगर आपने 3-4 चीजें समझ ली तब आप comfortably over a period of 20 years, 25 years काफी ज्यादा वेल्थ बना सकते हैं। पहला उनने कहा है वैल्यू ऑफ मनी। अक्सर हम लोग मनी को वैल्यू नहीं करते। वो कहते हैं कि खाना हम घर पे नष्ट करने की कोशिश कर रहे हैं, बोलोगे रईस लोग तो करते हैं, लेकिन इनका माइंडसेट थोड़ा अलग है। आज मैं उनका माइंडसेट आपके साथ शेयर कर रहा हूं। काफी लोग पैसे को वैल्यू ही नहीं करते, क्रेडिट पे क्रेडिट पे चले जा रहे हैं, जो बहुत बड़ी मिस्टेक है। काफी सारे लोग जल्दी पैसा बनाने के कारण रिस्की इन्वेस्टमेंट्स करते हैं। एफएनओ बुरा नहीं है, लेकिन एफएनओ में आप बहुत ज्यादा लेवरेज अगर ले लेते हैं तो शायद बुरा हो जाता है। intraday trading शायद बुरी नहीं है, लेकिन अगर आप अपने रिस्क को मैनेज नहीं कर पाते तो शायद वो बुरा हो जाता है। क्विक मनी बुरा जरूर है, लेकिन उसके बाद अगर आप बेटिंग में लग जाते हैं, ब्लाइंडली गैम्बलिंग करते हैं, तो शायद वो बुरा हो जाता है। तो उनका कहना है पहला वैल्यू ऑफ मनी समझो, दूसरा रिस्की इन्वेस्टमेंट से दूर हो, तीसरा एजुकेट योरसेल्फ, हमेशा अपने आप को एजुकेट करो और हमेशा कॉशियस रहो। हमेशा ये मत सोचो कि मैं कितना पैसा बना सकता हूं, हमेशा सोचो एक फाइनेंशियल डिजास्टर अगर आ गया तो आप क्या उसको सहने की क्षमता रखते हो।
उनका ये भी कहना है कि आज की सोसाइटी का सबसे ज़्यादा जो उन्होंने ऑब्जर्व किया है प्रॉब्लम वो है कि हर कोई एक स्कैरसिटी माइंडसेट के साथ जी रहा है। Scarcity mindset in the sense कि सबको लगता है कि दुनिया में पैसे की कमी है, अपॉर्चुनिटीज की कमी है, और इसीलिए सब एक दूसरे की टांग खींचने पे लगे पड़े हुए हैं। वो सोशल मीडिया का कंजम्पशन बहुत कम करते हैं और उसका रीज़न वो ये बताते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल उन्होंने मेरी खुद की हार्डली 8 या 10 वीडियोस ही देखी हैं। इनफैक्ट वो यूट्यूब भी ज़्यादा सर्फ नहीं करते क्योंकि उनका कहना है कि मीडिया आउटलेट्स आज के समय पे नेगेटिव ज़्यादा है एज कंपेयर टू पॉजिटिव। उनका ये मानना है कि काफ़ी सारे अगर आप सोशल मीडिया पे जाते हो तो बुराइयां ज़्यादा हो रही हैं, हेट ज़्यादा फैलाया जा रहा है, टांग खिंचाई की जा रही है, which is not good from an investor's mindset. आप किसी और का नहीं लेकिन अपने बारे में सेल्फिश होइए, अपने इन्वेस्टमेंट के बारे में सेल्फिश हो। A negative mind can not ever prosper as an investor. और वो एग्जाम्पल देते हैं राकेश जी का। वो कहते हैं यार राकेश को, in fact he has met also, he had met Rakesh ji, तो उनका ये कहना है कि राकेश की सबसे बढ़िया, वो मतलब वो राकेश कहते हैं, हम तो राकेश जी कहेंगे, राकेश जी की सबसे बढ़िया बात ये थी कि वो हमेशा इंडिया को लेके पॉजिटिव रहे, इन्वेस्टमेंट को लेके पॉजिटिव रहे। इनफैक्ट पोस्ट 92 एरा आप अगर कभी भी उनका रिटर्न इंटरव्यू देखें या वीडियो बेस्ड इंटरव्यू देखें, वो हमेशा साउंड करेंगे ultra optimistic, ultra positive. Market में कुछ भी चल रहा है, बड़े से बड़े SCAM चल रहा हो, बड़ा से बड़ा धंधला चल रहा हो, they are always positive and this is one essential attribute of any investor as per him. उनका ये कहना है कि आपको हमेशा ध्यान रखना है कि financial mistakes over a period of 2 to 3 decades बहुत सारी होंगी, लेकिन आपको उनसे लर्न करना है, बिकॉज आप लर्न करते रहेंगे तो इवॉल्व होते जाएंगे and that is something which one should keep in. उनका ये कहना है कि गेट रिच स्लो को आपको एम्ब्रेस करना पड़ेगा और आपको उसको अडेप्ट करना पड़ेगा। उनको कहना है कि असली investing, असली वेल्थ आप तभी बना सकते हो जब आप रिलैक्स रहोगे, स्टडी रहोगे आपके investing गोल्स के साथ, सिंप्लीफाई करोगे अपने इन्वेस्टमेंट्स के साथ। मैंने उनसे पूछा था कि क्या हमें ढेर सारी किताबें पढ़ने की ज़रूरत है, क्या हमें ढेर सारी, अ, अ, रेशियोज, फॉर्मूलाज, इस तरह की चीज़ें पता होना चाहिए। उन्होंने बोला बिल्कुल नहीं। उन्होंने कहा था कि किताबें जो ज़्यादा पढ़ रहे हैं, चाहे वॉरेन बफेट सर हो या कोई भी हो, वो अपने नॉलेज को एनरिच करने के लिए पढ़ रहे हैं, बट रूल्स वो बहुत फंडामेंटल लगाते हैं। जैसे Warren Buffett sir intrinsic value का रूल लगाते हैं कि भैया इंट्रिंसिक वैल्यू के नीचे अगर शेयर है तो खरीद लो, ऊपर है तो बेच दो। बाय द वे इस वीडियो को आप 15,000 लाइक जरूर दीजिएगा दोस्तों, बिकॉज इससे मुझे पता लगेगा आपको इस तरह के वीडियोस पसंद है कि नहीं। लाइक जरूर कीजिएगा। इसके आगे उन्होंने एक बहुत इंटरेस्टिंग चीज कही कि कंपाउंडिंग के साथ प्रॉब्लम क्या है पता है? कंपाउंडिंग कभी लीनियर फॉर्म में नहीं होता है। लीनियर फॉर्म मतलब एक लाइन पे। कंपाउंडिंग कभी मतलब कंपाउंडिंग के return stagnant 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 और अचानक से ग्राफ फिर ऊपर जाता है। और प्रॉब्लम होती है काफी सारे लोग पेशेंस वहां तक छोड़ देते हैं।
उनका ये कहना है कि आप जितने काइंड, कि जितने जेनरस हो गए अपने इन्वेस्टमेंट्स को लेके, अपने इन्वेस्टमेंट मतलब सिर्फ पैसे वाले नहीं, investment into your relationships, investment into your work, investment in the stock market, आप जितने पेशेंट रहोगे, जितना जेनरस रहोगे, उतना आपके लिए बेटर रहता है। उनका यह भी कहना है कि काफी सारे लोग, इनफैक्ट वो भी एक टाइम पे नंबर्स को चेस करते थे। नंबर्स को मतलब 1 करोड़ आ जाए मेरे पास, 200 करोड़ आ जाए, 100 करोड़ आ जाए, लेकिन उनका ये कहना है कि ये कभी भी आपको कंटेंटमेंट नहीं देगा, शांति कभी भी ये प्रोवाइड नहीं करेगी। उनका ये कहना है कि आप जब अपने करियर के अर्ली स्टेजेस पे रहते हो, लेट्स से थर्टीज में रहते हो, ट्वेंटीज, थर्टीज, लेट थर्टीज में, तब आप बहुत ज़्यादा चीज़ें एक्यूमुलेट करने की कोशिश करते हो। आपका first half of your life, let's say अगर आप 80 तक जीने वाले हो, 40 तक आप केवल चीज़ें एक्यूमुलेट करने पे लगे रह जाते हो, भागा दौड़ी में लगे रह जाते हो, बिकॉज सोसाइटी ऐसी बनी पड़ी है, किसके पास कितनी गाड़ियां हैं, किसके पास कितने बंगले हैं, किसके पास कितनी आज के समय पे वैलिडेशन देखा जाता है, कितने सोशल मीडिया पे फॉलोअर्स हैं, कितनी, ये सारी चीज़ें आप फर्स्ट हाफ पे भागने लग जाते हो। बट सेकेंड हाफ में आते आते आप रियलाइज करते हो कि ये सारी चीज़ें शांति के लिए ज़रूरी नहीं है, इनफैक्ट ये आपके हैप्पीनेस के किलर हो सकती हैं। उनका ये कहना है कि एज एन investor सर्वाइवल आपका सबसे पहला गोल होना चाहिए, मल्टीप्लाइंग योर वेल्थ तो बाद में आता है। आप अगर मार्केट में सर्वाइव कर गए for a longer period of time तो आपके पास अनुभव इतना हो जाएगा कि केवल 4-5 साल लगेंगे आपको ढेर सारा पैसा बनाने के लिए। क्योंकि ये जनाब खुद कहते हैं कि यार इतने साल जो मैंने मार्केट में बिताया, मेरा जो मेजर चंक ऑफ वेल्थ बनता है वो उनके फेजेस में बना है, ऐसा नहीं कि एक साथ लगातार लगातार बना है। तो उनका ये कहना है कि ज़्यादा से ज़्यादा 4 या 5 साल होंगे जिसमें उन्होंने मैसिव वेल्थ बनाया, बाकी टाइम वो सर्वाइव कर गए मार्केट में। तो याद रखिए, आपको प्रायोरिटाइज करना है किसी तरह आपको मार्केट में सर्वाइव करना है लॉन्ग टर्म गोल्स, जिसके लिए आप लोन लेके कभी भी ट्रेड या इन्वेस्ट नहीं करेंगे, बिकॉज अगर आप लोन लेके ट्रेड या इन्वेस्ट करते हैं तो वो आपकी सबसे बड़ी गलती होती है। आगे जब मैं बात करा, मैंने बोला कि यार आपको क्या लगता है इतना पैसा आपके पास हो गया है, सब हो गया है, काफ़ी चिल्ड, काफ़ी चेहरे पे एक जो बोलते हैं ना एक कामनेस दिख रही है, तो आपको क्या लगता है, मतलब आप तो उस साइड में भी थे, इस साइड में भी आ गए हो, तो आज के समय पे प्रायोरिटाइज क्या करना चाहिए? तो ही सेड कि we should prioritize health, we should prioritize, prioritize relationship, we should prioritize risk management, और ये वो एस्पेक्ट्स हैं जो आपको ट्रू वेल्थ बना के देंगे। बट प्रॉब्लम होती है कि हम सिर्फ पैसा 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 के पीछे भाग रहे हैं। वेल, आपको क्या लगता है अभी तक जो आप सुन रहे हो, क्या आपको लगता है इनकी बातों में दम है? कमेंट्स में जरूर बताएगा। मुझे तो सेंस बिल्कुल लग रहा था, स्पेसिफिकली जब एक बंदा जिसको हमने इतना अचीव करते हुए देखा हुआ है, तब तो बिल्कुल लग रहा होगा। जाते जाते जब मैंने उनसे बात करी तो उन्होंने बस एक चीज़ कही कि यार कंटिन्यूस लर्निंग पे अभिषेक हमेशा फोकस करना चाहिए, और ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है both personal as well as professional growth के लिए। काफ़ी सारे लोग केवल और केवल प्रोफेशनल ग्रोथ के लिए ही अपनी थोड़ी लर्निंग रखते हैं, लेकिन पर्सनल ग्रोथ के लिए भी आपको ज़रूरी है सेल्फ रिफ्लेक्शन करते रहना चाहिए। आपके जो थॉट्स एंड ऑब्जर्वेशंस आए, जैसे इनकी एक आदत है वो लिख के रखते हैं, अपने एक्सपीरियंसेस को लिख के रखते हैं, ऑब्जर्वेशंस को लिख के रखते हैं, क्योंकि उनका मानना है कि हमारे माइंड की क्षमता बड़ी कम रहती है, हम जितना लिखते हैं उतना हमारे लिए बेटर रहता है।
एंड फाइनली अगर बड़ा पैसा बनाना है तो आपकी investing स्ट्रैटेजी कभी भी बोरोड नहीं हो सकती। उनका ये कहना है कि investing स्ट्रैटेजी ऐसी बनाओ जो आपकी पर्सनालिटी के साथ मैच करे। काफ़ी सारे लोग इस तरह की स्ट्रैटेजी बनाते हैं कि भैया किसी ने बता दिया, किसी ने जल्दी पैसे बना दिया, सोशल मीडिया पे बता दिया, टीवी पे बता दिया, तो इस चक्कर में हम उस तरह की पॉलिसीज बनाते हैं, which is completely wrong. Investing में अगर आपको आगे जाना है तो उनका ये कहना है कि अगर आपको फुलफिल करना है अपने आप को तो अपनी पर्सनैलिटी को पहले समझो। इसी में सबसे ज़्यादा समय गया। जब मैंने उनसे बात करी तो उन्होंने कहा कि मैं तो आज भी पूरी तरीके से अपनी पर्सनैलिटी को नहीं समझ पाया हूँ। हाँ, ये है कि आज से 26 साल पहले मैं अपने आप को जितना जानता था उससे ज़्यादा आज के समय पे जानने लग गया हूँ। But this is something which is very important and very crucial for any investor. तो दोस्तों, आशा करता हूँ आज के इस वीडियो से आपको कुछ नया सीखने मिला है। इस तरह के इंटरेस्टिंग वीडियोस रोज साढ़े तीन बजे अपने चैनल पर आते हैं, तो सब्सक्राइब जरूर कीजिए, लाइक नहीं किया तो लाइक जरूर कीजिए, कमेंट्स में अपने थॉट्स जरूर लिखिए। Till then, keep learning, keep growing, keep investing and keep trading.